Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे B.Ed first year paper one के चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप के लेक्चर नंबर 22 की, जिसका की हेडिंग है CRITICAL ANALYSIS OF KOHLBERG'S THEORY OF MORAL DEVELOPMENT। पिछली वीडियो में हमने देखा था KOHLBERG'S THEORY OF MORAL DEVELOPMENT और आज हम सब देखेंगे उसकी CRITICAL ANALYSIS। तो let's start today's video. Kohlberg's theory of moral development, proposed by Lawrence Kohlberg in 1950s and 1960s, has been influential in field of moral psychology and has shaped our understanding of moral reasoning. यानी कोलबर्ग की जो थ्योरी है मॉरल डेवलपमेंट की, इसे दिया गया था लॉरेंस कोलबर्ग के द्वारा 1950s और 1916 में, यानी 1950 से 1960 के बीच में इन्होंने ये मॉरल डेवलपमेंट की एक थ्योरी दी थी और ये बहुत ही इन्फ्लुएंशियल, बहुत ही प्रभावशाली रही थी ये थ्योरी मोरल साइकोलॉजी के फील्ड में। और इस थ्योरी ने हमारी अंडरस्टैंडिंग को बहुत ही क्लियर किया है कि किस तरह से लोगों में मोरल रीजनिंग आती है, यानी कैसे लोग सही और गलत में से सही राह को चुनना सीखते हैं। ये एक सीक्वेंशियल पैटर्न इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। However, it is not without its limitations and has been subject to several criticism. ठीक, अब इनकी थ्योरी में बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी है। Here are some CRITICAL ANALYSIS OF KOHLBERG'S theory. तो कोलबर्ग की थ्योरी का आज CRITICAL ANALYSIS हम सब देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है कल्चरल बायस, यानी इसमें एक कल्चर को बायस किया गया है, किसी कल्चर को ज़्यादा महत्व दिया किसी को कम दिया गया। One major criticism of Kohlberg's theory is the cultural bias. Kohlberg developed his theory based on a sample of American male participants predominantly from Western culture. यानी कि ये कल्चरल बायस इसमें किसी एक कल्चर को ही इन्होंने सिर्फ स्टडी किया, सारे कल्चर को स्टडी इन्होंने नहीं किया। ठीक, इन्होंने स्टडी किया है स्पेशली अमेरिकन मेल्स को, और उनकी जो स्टडी थी अमेरिकन मेल्स पर इन्होंने जो देखा डेवलपमेंट कैसे कैसे होता है मोरल डेवलपमेंट, उसके आधार पर ही सिर्फ इन्होंने अपना ये मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी दी थी। The theory assumes that moral development is universal and follows a fixed sequence of stages. ठीक, ये थ्योरी इस बात को क्लेम करती है कि ये यूनिवर्सल है, यानी कि हर कल्चर के लोगों पर ये चीज़ फॉलो होता है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। सारे कल्चर में ये यही फिक्स्ड सीक्वेंस नहीं होता है। जो इन्होंने छः स्टेजेस बताए हैं, आप पिछली वीडियो में इसे ज़्यादा डिटेल में समझ सकते हैं कैसे इन्होंने स्टेज वन टू स्टेज सिक्स तक में मोरल डेवलपमेंट दिखाया है। तो सारे कल्चर में ज़रूरी नहीं है कि ऐसा एक फिक्स्ड सीक्वेंस ही फॉलो किया जाता है। However, research has shown that cultural values and norms significantly influence moral reasoning. यानी कि रिसर्च से ये पता चला है कि अलग-अलग कल्चर का जो वैल्यू है, हर कल्चर की अपनी खुद की वैल्यूज़ है, अपनी खुद की नॉर्म्स है, खुद की रूल रेगुलेशंस है, उनका ही असर पड़ता है लोगों की मोरल रीजनिंग पर। यानी लोग, लोगों की जो नैतिक समझ डेवलप होती है, असल में उनके कल्चर का उन पर असर पड़ता है। The theory's emphasis on individual rights and justice may not align with the values of other cultures and that prioritize collectivism, harmony and interpersonal relationships. यानी कि जो थ्योरी इन्होंने दी है कोलबर्ग जी ने, जो थ्योरी दी है अपनी मोरल डेवलपमेंट की, ये सभी लोगों पर फिट नहीं बैठती है। यानी वेस्टर्न कल्चर में तो इंडिविजुअल राइट्स की बात होती है, हर व्यक्ति को अपना अधिकार है, अपनी खुद की जस्टिस, उन्हें न्याय पाने का अधिकार है, ये सब कुछ सारे कल्चर में नहीं पाया जाता है। तो जिन कल्चर में कलेक्टिविज्म, लोग मिलजुल करके आपस में शांति से रहने पर विचार करते हैं, वहाँ पर अकेले अकेले इंडिविजुअल राइट्स की कहीं कोई बात नहीं होती है। तो इस तरह से हमने देखा कि कोलबर्ग की थ्योरी जो है सारे कल्चर पर तो फिट नहीं बैठती है, ठीक। तो इसकी थ्योरी एक, इनकी थ्योरी एक कल्चरल बायस दिखाती है। बायस मतलब कि किसी एक के पक्ष में ज़्यादा है, किसी एक कल्चर के पक्ष में ज़्यादा है, बाकी कल्चर को ये फुलफिल नहीं कर पाती है इनकी थ्योरी। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म देखते हैं इनकी थ्योरी का, gender bias. Another criticism is the theory's gender bias, यानी कि कोलबर्ग की जो थ्योरी है मॉरल डेवलपमेंट की, उसमें भी जेंडर के साथ भी एक बायस किया गया है कि Kohlberg claimed that women generally reach lower stages of moral development compare to men, suggesting that women's moral reasoning is less advanced. ठीक, तो यहाँ पर कोलबर्ग ये कहना चाहते हैं कि वुमेन यानी औरतों की जो मॉरल डेवलपमेंट होती है वो मेल्स के कंपेरिजन में लो होती है, यानी स्लो होती है। तो वुमेन यानी कम मॉरल होती है, यानी वुमेन में सही और गलत करने की समझदारी बहुत ही कम होती है मेल के कंपैरिजन में, यानी वुमेन उतनी ज़्यादा एडवांस नहीं होती हैं गलत और सही में से सही राह को पहचान पाने में। This view has been challenged by feminist scholars who argue that Kohlberg's theory reflects a male-centric perspective and fails to consider the unique moral experiences and values of women. तो यहाँ पर इनकी इस थ्योरी को चैलेंज किया गया है फेमिनिस्ट स्कॉलर्स के द्वारा, ठीक, और उन्होंने ये आर्ग्यू किया है कि कोलबर्ग की जो थ्योरी है वो सिर्फ मेल सेंट्रिक है, ये सिर्फ मेल पर ही ज़्यादा ध्यान देती है और ये फेल है वुमेन की जो मोरल एक्सपीरियंसेस है, जो वुमेन की जो नैतिकता की वैल्यूज़ है उसको एड्रेस कर पाने में इनकी थ्योरी क्या है, नाकाम है। They argue that women's moral development may be influenced by different factors such as care, empathy and relationships. तो फेमिनिस्ट का जो दावा है वो ये है कि वुमेन की जो मोरल डेवलपमेंट होती है वो प्रभावित होती है बहुत सारे फैक्टर से, जैसे कि उनके, उनको कैसा केयर दिया जा रहा है, उनके साथ कितनी एम्पैथी शो की जा रही है और उनके साथ कैसा रिलेशनशिप्स बना करके रखा गया है। तो इन सब चीज़ों का असर पड़ता है मोरल डेवलपमेंट पर। ऐसा वुमनिस्ट का कहना है कि कोलबर्ग की थ्योरी जो है जेंडर बायस करती है। थर्ड जो इनका क्रिटिक्स है वो ये है कि lack of predictive validity, lack of predictive validity. तो critics argue that Kohlberg's theory has limited predictive validity, यानी कि बहुत ही लिमिटेड है इनको, इनको प्रिडिक्ट कर पाना इनकी थ्योरी को। While the theory proposes a hierarchical progression through stages, not all individuals reach higher stages of moral reasoning. सही बात है। अब देखिए, कोलबर्ग ने अपनी थ्योरी में कहा था कि टोटल सिक्स स्टेजेस हैं और सिस्टमेटिकली स्टेज वन क्लियर करने के बाद स्टेज टू में व्यक्ति उसकी सोच पहुंचती है, फिर उसकी सोच और डेवलप होती है तो स्टेज टू से स्टेज थ्री में पहुंचती है, और इस तरह से हर व्यक्ति जो है डेवलप करते रहता है नेक्स्ट स्टेज तक। और सारे व्यक्ति लेकिन फिर भी ज़रूरी नहीं है कि अंतिम स्टेज यानी स्टेज सिक्स तक मॉरली डेवलप हो पाएँ, ठीक। तो research has shown that individual can exhibit moral reasoning at different stages depending on the context and moral judgments can vary across different domains of life. तो यानी कि रिसर्च से ये पता चला है कि व्यक्ति जो है मोरल रीजनिंग को एग्जिबिट कर सकता है, यानी कि हर व्यक्ति में कुछ नैतिक सोच आ जाती है अलग-अलग स्टेजेस पर। यानी कि कोई ज़रूरी नहीं है कि कोलबर्ग ने जो सिस्टमेटिक स्टेज बताया है हमेशा वैसा ही होता है, कभी-कभी वैसा नहीं भी होता है। लोगों में मोरल जजमेंट जो है वो अलग-अलग प्रकार से आता है, ठीक। So across different domains of life, यानी कि जीवन के अलग-अलग पहलुओं में मोरल जजमेंट अलग-अलग प्रकार से लोगों में देखने को मिलता है। The theory fails to account for situational influences and the variability of moral judgments in real world situation. यानी कि कोलबर्ग की थ्योरी जो है वो फेल हो जाती है रियल वर्ल्ड सिचुएशन में, ठीक। यानी कि असल ज़िंदगी में जब इसको टेस्ट किया जाता है इनकी थ्योरी को, तो मोरल जजमेंट पर ये खड़ी नहीं उतरती है रियल वर्ल्ड सिचुएशन में कोलबर्ग की थ्योरी, ठीक। नेक्स्ट जो क्रिटिसिज्म है इनकी थ्योरी का वो है ओवर एम्फेसिस ऑन रीजनिंग, यानी ज़रूरत से ज़्यादा समझदारी पर इन्होंने ध्यान दिया है। Kohlberg's theory places a heavy emphasis on moral reasoning as the primary determinant of moral development. यानी कोलबर्ग ने अपनी जो थ्योरी में सबसे ज़्यादा फोकस किया है मोरल रीजनिंग पर, यानी सही और गलत रास्ते की समझ पर, ठीक। नैतिक कितने हैं, कोई व्यक्ति में नैतिकता का स्तर कैसा होना चाहिए, इसकी समझ पर कोलबर्ग ने बहुत ज़्यादा फोकस किया है। It assumes that individuals with higher stage reasoning will act in morally superior ways, ठीक। तो इनकी थ्योरी के अकॉर्डिंग तो ऐसा होना चाहिए कि स्टेज सिक्स है जो कि अल्टीमेट स्टेज है इनकी थ्योरी का आखिरी स्टेज है, वहाँ पर पहुँचने के बाद व्यक्ति पूरी तरह से मॉरल हो जाना चाहिए एकदम सुपीरियर वेज में। However, research has shown that moral judgments and behaviour are influenced by various factors including emotions, socializations, personal values and situational constraints. यानी कि रिसर्च ने ये दिखाया है कि लोगों का जो बिहेवियर होता है, जो मॉरल जजमेंट होता है, वो डिपेंड करता है लोगों के बिहेवियर के उन बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जिसमें कि उनके इमोशंस शामिल है, सोशलाइजेशन में किस तरह से व्यक्ति के साथ इमोशनल अटैचमेंट कितना रखा गया है और वो किस तरह से उसको सोशलाइज किया गया है बचपन से, उनकी पर्सनल वैल्यूज़ क्या-क्या है और क्या सिचुएशन है, किस सिचुएशन में व्यक्ति ने रिस्पॉन्ड किया, ठीक। इन सब चीज़ों को मतलब ये सारे वो फैक्टर हैं जिसके आधार पर किसी व्यक्ति का मोरल डिसीजन डिसाइड किया जाता है। Moral behaviour may not always align with moral reasoning, यानी कि एक जो प्रैक्टिकल लाइफ में, असली ज़िंदगी में जो मॉरल बिहेवियर हम लोग करते हैं, जो नैतिक व्यवहार हमारा होता है, ज़रूरी नहीं है वो कि कोलबर्ग की थ्योरी के अकॉर्डिंग ही ऑलवेज मॉरल रीजनिंग पर ही बेस्ड हो। And the theory overlooks the role of non cognitive factors in moral decision making, यानी कि इनकी थ्योरी जो है बाकी सारे फैक्टर्स को फुल्ली इग्नोर करती है, जैसे कि इमोशंस, सोशलाइजेशन, पर्सनल वैल्यूज़, इन सब चीज़ों को ये पूरी पूरी तरह से इग्नोर करी गई है इनकी थ्योरी में। इन्होंने सिर्फ एक ही एस्पेक्ट पर ध्यान दिया है और वो है मॉरल रीजनिंग पर, बस। नेक्स्ट है lack of moral action. Moral action की कमी है इनकी थ्योरी में। Critics argue that the Kohlberg's theory focuses primarily on cognitive aspects of morality and neglects the importance of moral actions and behavior. यानी कि क्रिटिक्स ने ये भी इन पर दावा किया है कि कोलबर्ग की जो थ्योरी है वो सिर्फ कॉग्निटिव एस्पेक्ट यानी सिर्फ समझदारी वाली ही बात की करती है, सम, मतलब मोरालिटी नैतिकता की समझ ही सिर्फ ये उसी पर फोकस करती है, बाकी और जो पहलू है यानी रियल लाइफ में जो मोरल एक्शंस मोरल बिहेवियर जैसे होना चाहिए उस पर इनका कोई ध्यान नहीं है। मतलब सिर्फ समझ की बात है, नैतिकता की समझ क्या है ये उसको प्रैक्टिकल एक्शन में कैसे लाना है इसके बारे में इनकी थ्योरी कुछ भी नहीं कहती है। Moral development should not be solely defined by the ability to reason through moral dilemmas but also consider actual moral behavior and character. जबकि असल बात तो ये है सच में कि मोरल डेवलपमेंट सिर्फ ऐसा नहीं है कि व्यक्ति सिर्फ उसको किताबों में पढ़ कर के रह जाए कि अगर दो में से सही राह चुनना है तो उसके लिए क्या करें, सिर्फ उसके बारे में पढ़कर ही ज्ञान ले लेने से काम नहीं चलता, उसको प्रैक्टिकल लाइफ में इम्प्लीमेंट भी करना ज़रूरी है। मोरल बिहेवियर में दिखना चाहिए वो मोरल ज्ञान। The theory does not provide a comprehensive account of how moral reasoning translates into moral action. यानी कि इनकी थ्योरी ये कोई कॉम्प्रिहेंसिव एक तरीका नहीं बता पाती है कि इनकी जो मोरल रीजनिंग है, जो मोरल समझदारी है, सोच समझ जो है मोरल, वो मोरल बिहेवियर मोरल एक्शन में कैसे इसको बदला जाए, इसके बारे में इनकी थ्योरी कुछ भी नहीं कहती है। नेक्स्ट है सिंपलिस्टिक स्टेज मॉडल। ये भी एक इन पर क्रिटिसिज्म ही है इनकी थ्योरी पर। Kohlberg's theory presents a hierarchical and linear stage model of moral development, suggesting that individuals progress through stages in a fixed order. तो कोलबर्ग की जो थ्योरी है इसमें इन्होंने दिखाया है कि हर व्यक्ति में जो मॉरल डेवलपमेंट होता है वो एक डिफिनिट स्टेजेस में होता है, स्टेज वन फिर स्टेज टू फिर स्टेज थ्री, जैसे जैसे समझदारी बढ़ती है वैसे वैसे लोग अलग अलग स्टेजेस में पढ़ते चले जाते हैं और उनकी मॉरलिटी डेवलपमेंट होती चली जाती है। However, research has shown that moral development is more complex and multifaceted process uh, influenced by a range of cognitive, emotional, social and cultural factors. ठीक, यानी कि कोलबर्ग ने जैसा जैसा बताया है कि ये स्ट्रेट सीधा सीधा रास्ता है, एक स्टेज से दूसरे स्टेज डेवलपमेंट होता चला जाता है मोरालिटी का, असल में रिसर्च से पता चला ऐसा नहीं होता है।
Moral development बहुत सारे कॉम्प्लेक्स फैक्टर्स पर डिपेंड करता है और इनमें कॉग्निटिव, इमोशनल, सोशल और कल्चरल फैक्टर्स भी शामिल हैं। The theory oversimplifies the complexities of moral development by reducing it to a rigid stage sequence. यानी कि जो कोहलबर्ग का जो मोरल डेवलपमेंट थ्योरी है, इन्होंने उसे बहुत ही सिंपल रखा है, एकदम लीनियर एक स्टेज मॉडल में रखा हुआ है और बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने इग्नोर किया है और ओवर सिंप्लीफाई कर दिया इन्होंने इस कॉम्प्लेक्स थ्योरी को। यानी कि जो मॉरल डेवलपमेंट है इसको डिस्क्राइब करना इतना भी आसान नहीं है, बहुत सारी चीज़ें इसमें शामिल है, लेकिन कोहलबर्ग ने बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करके इसको सिंपल बनाने का कोशिश किया है और स्पेशली सिर्फ, अ, जो मॉरल अंडरस्टैंडिंग होती है सिर्फ उस पर ही फोकस किया और किसी भी चीज़ पर नहीं। In conclusion, while Kohlberg's theory of moral development has contributed to our understanding of moral reasoning, it has faced criticism for its cultural gender biases, limited predictive validity, overemphasis of reasoning, neglect of moral action and simplistic stage model. यानी कि हमने देखा कंक्लूजन में कि कोहलबर्ग की थ्योरी जो है मॉरल डेवलपमेंट की बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूशन है इस बात को समझने में कि मॉरल रीजनिंग होती कैसे है, लोगों में मॉरल समझदारी कैसे विकसित होती है, इस चीज़ को इन्होंने अच्छे से समझाया। लेकिन फिर भी बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी है इनकी थ्योरी पर, जैसे कि इन, इन पर कल्चरल बायस और जेंडर बायस का आरोप है, लिमिटेड प्रोडक्टिव वैलिडिटी है, ठीक, यानी कि हर जगह इनकी थ्योरी प्रोडक्टिव नहीं है, अलग-अलग कल्चर में काम नहीं आती है। ओवर एम्फेसिस इन्होंने सिर्फ सोचने पर किया है, रीजनिंग पर किया है, ठीक, बिहेवियर में वो प्रैक्टिकली नहीं पॉसिबल हो पाता है। नेगलेक्ट इन्होंने किया है मॉरल एक्शंस को और सिंपलिस्टिक स्टेज मॉडल रखा है, एकदम सीधा सीधा थ्योरी बनाया है बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करके, जो कि रिसर्च से पाया गया है सही नहीं है। It is important to recognize these limitations and consider alternative perspectives that provide a more comprehensive and contextually sensitive understanding of moral development. तो ये ज़रूरी है कि इससे भी और बेहतर इनकी जो लिमिटेशंस है इनको पहचाना जाए, इनकी थ्योरी की लिमिटेशंस को, और एक अल्टरनेटिव पर्सपेक्टिव यानी इसके अलावा, इनकी थ्योरी के अलावा और मॉरल डेवलपमेंट की कोई और इनसे बेहतर अगर थ्योरी है तो उस पर भी एक नज़र डाली जाए और उससे कुछ सीखा जाए और जिससे कि मॉरल डेवलपमेंट की और बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। सो, इस वीडियो में इतना ही friends, thank you for watching this video, see you in another video.